सितंबर 2022 में सूर्य कन्या राशि में गोचर करने जा रहे हैं। 17 सितंबर 2022 को सूर्य जो है वो कन्या राशि में गोचर करेंगे। मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपकी राशि पर सूर्य परिवर्तन का क्या प्रभाव होगा और किस शानदार उपाय से आप सूर्य के शुभ फलों को बढ़ा पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। भारतीय ज्योतिष में सूर्य पिता और राजा दोनों का स्थान इनको प्राप्त है। कोई राजा कहता है, कोई पिता कहता है, कोई सर्वोपरि कहता है और बुध को राजकुमार कहा गया है। सूर्य बुध की राशि में जाएंगे, कन्या राशि में, तो पिता पुत्र के घर में जाएंगे। किन लोगों पर इस राशि परिवर्तन का असर होगा? जिन भी लोगों की सूर्य या बुध की दशा, महादशा, अंतर्दशा चल रही है, जिन भी लोगों का जन्म उत्तरा फाल्गुनी हस्त चित्रा नक्षत्र में हुआ है, सूर्य जब कन्या राशि में जाएंगे तो आपकी सोचने समझने की शक्ति को बढ़ा देंगे। उत्पादकता यानी क्रिएटिविटी आपकी बढ़ेगी। कम्युनिकेशन से आपके काम बहुत अच्छे बनेंगे, कम्युनिकेशन स्किल आपकी बढ़ेगी। हीलिंग पावर, जैसे कि कोई फिजियोथेरेपिस्ट है, कोई डॉक्टर है, कोई रेकी करते हैं, कोई योग से उपचार करते हैं, तो ऐसे लोगों का, जो भी अनेक फील्ड हैं इससे जुड़ी हुई, ऐसे लोगों का काम बहुत अच्छा होगा। सूर्य जब कन्या राशि में जाते हैं तो सूर्य में कुछ स्त्री के गुण आ जाते हैं। सूर्य पुरुष ग्रह हैं और स्त्री के गुण बढ़ने से कुछ लाभ कुछ हानि होती है। अब लाभ ये है कि सूर्य थोड़े से शांत हो जाएंगे, अहंकार घट जाएगा आपका। Transport, medical field, medical industry, चाहे वो दवाई बेचते हो चाहे वो हीलिंग करते हो, इन लोगों के काम में बढ़ोतरी होगी। सूर्य प्लस बुध का बुध आदित्य योग भी बनेगा और बुध स्वयं की राशि कन्या में होंगे तो भद्र नामक पंच महापुरुष योग का निर्माण भी करेंगे। सूर्य की शक्ति को बढ़ो, बढ़ोतरी मिलेगी बुध के साथ से। सूर्य शुक्र भी बीच में साथ में आएंगे तो सूर्य शुक्र का कला निधि योग भी बनेगा। सूर्य के ऊपर गुरु की सातवीं दृष्टि भी होगी, तो सूर्य की दृष्टि जब पड़ती है तो अच्छा लाभ होता है, ग्रहों ग्रहों की ताकत में बढ़ोतरी होती है। धर्म आत्मा योग बनेगा, क्योंकि सूर्य जो है वो आत्मा का कारक है और गुरु जो है धर्म का कारक है। तो यानी कि आप भक्ति या ईश्वर की भक्ति या अच्छे ग्रंथकार, साहित्यकार, पढ़ने वाले इंसान हो सकते हैं। धार्मिक चीजों के प्रति आपकी रुचि जागेगी, इस सब चीजों पे आप रिसर्च भी कर सकते हैं। गुरु की दृष्टि बुध पर भी होगी, शुक्र पर भी होगी, तो शुक्र संबंधी काम जैसे मीडिया, कला, टीवी, फैशन इंडस्ट्री काम अच्छे चलेंगे। और बुध पर होगी तो जैसे वाणिज्य का काम हो गया, कम्युनिकेशन का काम हो गया, गीत संगा, कला संगीत का काम हो गया, फिल्म इंडस्ट्री, सोशल मीडिया पर भी आपको काफी लाभ मिलेगा अगर आप इससे जुड़े हैं। सरकारी नौकरी में भी तरक्की होगी, सरकारी नौकरी से भी लाभ मिलेगा। शिक्षा के क्षेत्र में भी आप बहुत कुछ अच्छा कर पाएंगे और प्राइवेट नौकरी में भी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि सूर्य यहाँ पर नीचा अभिलाषी है। नीचा अभिलाषी का मतलब होता है सूर्य सिंह राशि से कन्या में गए, कन्या के बाद तुला में जाएंगे तो तुला उनकी नीच राशि है, तो सूर्य यहाँ पर अधिक बलवान नहीं होंगे। हाँ, सूर्य पर ग्रहों की दृष्टि, शुभ ग्रहों की दृष्टि और शुभ ग्रहों का साथ, इससे शुभ काम जरूर करवाएगा, लेकिन सूर्य यहाँ पर थोड़े से कमजोर भी पड़ेंगे। तो मैंने बीच में बोला था ना कि कुछ स्त्रीत्व वाले गुण आ जाएंगे तो यहाँ पर कमजोरी आ सकती है। इस कारण सूर्य जो है बढ़िया परिणाम नहीं देंगे, लेकिन अन्य ग्रहों के सपोर्ट की वजह से आपको सूर्य बढ़िया परिणाम देंगे। साथ में अभी आप देखें तो इस समय में पितृदोष चल रहा है, तो पितृपक्ष में शुभ काम करना मना होता है। पुराने की शुरू किए हुए कामों को आप कर सकते हैं। और इस समय शुक्र अस्त व नीच के होंगे तो शुभ काम वैसे ही बंद होंगे। अब बात करते हैं सूर्य के इस परिवर्तन में हमें क्या उपाय करने चाहिए सभी राशि वालों को। देखिए, पितृपक्ष चल रहा है तो मैं यही कहूंगा जिनके भी पूर्वज अब इस दुनिया में नहीं है उनका श्राद्ध नियम पूर्वक करिए, तर्पण करिए, दान पुण्य करिए, ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया है। आपको तिथि वगैरह याद नहीं है तो सर्वपितृ अमावस्या 25 तारीख को होगी, उस दिन करिए। देखिए, मृत्यु के बाद सिर्फ एक ही पुराण पढ़ा जाता है जिसका बहुत अच्छा फल मिलता है, वो है गरुड़ पुराण। स्वयं पढ़िए या किसी योग्य ब्राह्मण से पढ़वाइए, पूरा पढ़िए या लघु पढ़िए, जितना हो सके, जितना संभव हो सके उतना करिए। गीता का पाठ करिए, गीता का पाठ करना भी बहुत अच्छा होता है। और पितरों के लिए, पितरों की शांति के लिए दान पुण्य अवश्य करिए, दिल से करिए, जबरदस्ती मत करिए, लेकिन करिए। इसके अलावा सूर्य को अच्छा रखने के लिए एक सबसे बड़ा उपाय होता है कि पंक्चुअलिटी। सुबह समय से उठिए, सुबह सुबह शाम को समय से सोइए ताकि आप वक्त का सदुपयोग कर सके। सूर्य नमस्कार करें ताकि शरीर से पसीना बहे, और जब पसीना बहेगा तो शरीर चुस्त दुरुस्त रहेगा, तो फिर आप 24 आवर्स एकदम बढ़िया काम करेंगे और अच्छी नींद भी लेंगे और बीमारियां भी दूर होंगी। तो इतना कर लें। पिता गुरु इनका सम्मान करें।
अगर आप इतना काम कर लेते हैं तो ये बढ़िया है। और जो भी सरकारी कर्मचारी हैं या प्राइवेट कर्मचारी हैं वो नंबर दो के काम ना करें। तो सूर्य को बेहतर रखने के लिए सामान्य से उपाय हैं और नरमी और गर्मी का हिसाब रखें, कहाँ पर आपको गुस्सा करना है, कहाँ पर आपको प्यार से बात करनी है। सूर्य को बेहतर इन्हीं उपायों से किया जा सकता है। अब बात करते हैं आपकी राशि पर सूर्य का क्या प्रभाव होगा। अब बात करेंगे कुंभ राशि की, तो आपकी राशि के लिए सूर्य जो है सप्तम भाव के स्वामी हैं और वर्तमान में अष्टम भाव में गोचर करेंगे। अष्टम भाव में सूर्य को अष्टमेश का दोष नहीं लगता है, लेकिन फिर भी सूर्य अच्छे रिजल्ट कम ही देते हैं। तो अष्टम भाव रहस्यों का है, आपको अचानक से लाभ का है। अष्टम भाव कष्ट वाद विवाद का भी है, झगड़ों का भी है, दिक्कतों का भी है। तो आपके वाद विवाद झगड़े इस समय में बढ़ सकते हैं, आपकी समस्याएं सुलझने की बजाय उलझ सकती हैं। आप जानबूझकर किसी से झगड़े कर सकते हैं, जानबूझकर वाद विवाद को बढ़ा सकते हैं, आग में घी का काम कर सकते हैं। आप खुद को शांत रखें और कुछ भी उल्टा सीधा ना करें और कानूनी मामलों से दूर रहें, वरना कानूनी शिकंजे में आप फंसते चले जाएंगे। आप अपने जीवन साथी का ध्यान रखें, वैवाहिक जीवन में तनाव हो सकता है। अपने किए हुए वादों को पूरा करें, अपना ख्याल रखें, एक दूसरे का ख्याल रखें, अपनी सेहत का ध्यान रखें, अपनी लाइफस्टाइल का ध्यान रखें। व्यापारिक साझेदारियों में सोच विचार कर फैसले लें, सेहत पर खर्चा बढ़ सकता है, फालतू के धन खर्च से खुद को बचाएं। साढ़े साती का भी प्रभाव है, आप दूसरों का भला करने जाएंगे और बुराइयां मोल ले लेंगे। आप, आप हर काम को दुनिया की नज़रों से छिप कर करेंगे, कहीं ना कहीं आपका ओवर कॉन्फिडेंस, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो लो हो जाएगा या कई बार ओवर कॉन्फिडेंस हो जाएगा। मजबूत सूर्य आपको तरक्की भी दे सकता है। आप अपने ससुराल वालों से संबंध ना बिगाड़ें तो बेहतर रहेगा। इस समय में संबंध बिगड़ सकते हैं, सावधान रहिएगा। आपके खर्चे होंगे और इस समय में आप जितना अपना संत स्वभाव रखेंगे, यानी मीठा स्वभाव रखेंगे, उतना ही आपको विजय प्राप्त होगी। अच्छा दिन बीतेगा, अच्छा वक्त बीतेगा। आप अपने अपने स्वभाव को बहुत शांत रखने की कोशिश करें। और कुछ लोग आपको समझ ही नहीं पाएंगे कि आप क्या कह रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, इस वजह से भी वाद विवाद हो सकता है। पत्नी से तू तू मैं मैं हो सकती है, मुकदमों में हानि हो सकती है, घर की गुप्त बातें, घर की बातें इधर उधर बाहर जा सकती है, जिससे आपकी बदनामी हो सकती है। बुरे कामों से बचना होगा, बहते हुए पानी में गुड़ बहाने से कुछ लाभ मिल जाएगा। आप खुद खुद के चक्करों में खुद फंस जाएंगे, यानी अपनी बातों में, अपने कामों में खुद को फंसा हुआ देखेंगे। कर भला हो बुरा वाला हिसाब होगा। गाड़ी वाहन ठीक प्रकार से चलाएं, हाथ पैर, गाल, नाखून, दांत में चोट या इसको समस्याएं हो सकती हैं। विदेशी मामलों में आपको हानि हो सकती है। आप ये समझिए कि कोई पेट में दर्द, स्टोन का दर्द, गैस, एसिडिटी की समस्या भी आपको परेशान कर सकती है। आपको बहुत सारी सावधानियां रखनी होंगी। गुरु की शुभ दृष्टि के कारण अचानक धन लाभ हो सकता है। Medical field, yoga teacher, therapist वगैरह जो है, फिजियोथेरेपिस्ट वगैरह है, इनको लाभ होगा। आर्मी में जो लोग हैं, पुलिस में जो लोग हैं, इनको लाभ होगा। डॉक्टरी फील्ड से जुड़े हुए किसी भी आयुर्वेद हो चाहे दूसरी लाइन हो मेडिकल की, उनको लाभ होगा। शेयर मार्केट में अचानक से धन लाभ हो सकता है। अगर अगर धन लाभ हो जाए तो उस पैसे को सही जगह पे इन्वेस्ट कर दीजिएगा, बार बार रिस्क मत लीजिएगा। तो एक बड़ा खर्चा भी हो सकता है और बड़ा धन लाभ भी हो सकता है। नौकरी में बदलाव संभव है। शनि की साढ़े साती का भी प्रभाव है। व्यापार में या नौकरी में कुछ ऐसा हो सकता है जिसका आपने, जिसके बारे में आपने सोचा ना हो। तो मैं यही कहूँगा कि समय जितना खराब है उतना अच्छा भी हो सकता है। अगर आप सावधानी से चले तो बड़े लाभ को आप प्राप्त कर सकते हैं लॉटरी, जुए, सट्टेबाजी, शेयर मार्केट से। लेकिन फिर मैं कहूँगा बड़ा लाभ हो जाने के बाद संभल जाइएगा। जो पैसा आ जाए उसको सही जगह पे इन्वेस्ट कर दीजिएगा। लालच बुरी बला है और जल्दबाजी में बिना सोचे समझे आप कमाए हुए पैसे को डुबो भी सकते हैं। तो कुंभ राशि वालों के लिए थोड़ा संभल कर रहने की आवश्यकता होगी। अगर आपकी जन्म कुंडली में सूर्य की स्थिति बेहतरीन है तो कहीं ना कहीं कुछ लाभ और कुछ हानि के साथ साथ आप मिला जुला रिजल्ट देखेंगे। और अगर बहुत ख़राब है स्थिति आपकी जन्म कुंडली में तो दिक्कतें बढ़ सकती हैं, और अगर आपने अपनी गलतियों पर कंट्रोल नहीं किया तो और भी परेशानियां हो सकती हैं। तो आप अपनी जन्म कुंडली की जांच कराएं और दिए गए उपायों को करें, इससे आपको थोड़ी राहत जरूर मिलेगी। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और जन्म कुंडली बनवाने के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हरिओम, नमस्कार।